नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका आप ही के चैनल ग्रीन टेटर में और जैसा कि आपने थमनेल में देखा है हम एक बैंक निफ्टी का मूव कैप्चर करने की कुशिश करेंगे जो कि हमें आप कह सकते हैं कि 12 ओफ में इससे पहले पहले ये मूव हमें मिल जाना चाहिए जिसकी में थमनेल में चर्चा करी है और आपके साथ इस वीडियो में शेयर करने वालाओं में मिनिमम तेड़ हजार ये पॉइंट बैंक निफ्टी मूव करना चाहिए एक डिरेक्शन में या तो नीचे या तो उपन तो हम क्या कर सकते हैं ब्रेक आउट लेवल एक ब्रेक ठीक है बैंक निफ्टी में खुद बखुद दे रहा है तो इसकी हम लोग एक बार लेवल मार करके कैसे इस पोड़ कैप्चर किया जाए कैसे इस पोड़ ट्रेड किया जाए उसकी मैं अनलसेज आपके साथ शेयर करूँगा और रिक्वेस्ट आप से यह यह ट्रेड अगर एक जोन बन गया ठीक है यहां से लेके यह एक बॉक्स के अंदर कैद हो गया आप कह लिजे जेल में कैद हो गया और इसके अंदर जो सबसे देखने वाली चीज है यहां पे सारे के सारे EMAs भी इसके चिपक गया है यह नीचे 200 EMAs है जिसके नीचे इसके लोज करने के बगा रहा है ठीक है और उपर की तरफ से यह 100 यह 50 यह 20 और यह 10 EMA और 10 EMA के उपर यह क्लोज करने के लिए तयार नहीं है ठीक है 10 EMA के उपर क्लोजिंग नहीं आ रही है जो कि यह 36,400 के आसपास है यह नीचे 200 EMA 36,400 पे आपका 10 EMA है तो इसी के बीच में आप इसके ज़र देखी एक तो तीन चार पांच छे यह आपके 36,000 से लेके 36,440 इसी के बीचे हैं सिर्फ 400 से 440 के बीच में आपकी क्लोजिंग आती जा रही है और अगर आप इस क्लोजिंग को नेगेट कर दें सिर्फ यह वाली क्लोजिंग ठीक है जो कि थस्टे को आई थी last to last week 36,800 प्लस को इस वाली क्लोजिंग को अगर आप फोड़ देते हैं तो यह भी पूरी क्लोजिंग इनी दोनों के बीच है ठीक है पूरी क्लोजिंग इनी दोनों के बीच है तो एक देखने वाली चीज क्या निकल के आ रही है हमारे सामने कि भाया 36,000 और उपर की तरफ 36,420 आप मोटा मोटा साड़े 400 यह एक क्लोजिंग बेसिस पर आप चार्ट पकड़ सकते हैं कोई भी क्लोजिंग इसके नीचे आती है कोई भी क्लोजिंग इसके नीचे आती है तो समझ लिजिए आप की एक breakdown दिखा रहा है ठीक है एक breakdown दिखा रह ए आपका पैंक निफ्टी नीचे की तरफ ये आपका मूव दे सकता है जिसकी हम चर्चा करते है ठीक है हजार से पंद्रा सुब्र और कोई भी क्लोजिंग आपकी 36,450 के उपर आती है ठीक है तो वो आप देखेंगे तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अगर मान लीजिये मंडे को आ जाती है तो साथ दिन की हाइस क्लोजिंग होगी तो क्लोजिंग बेसिस पे एक ब्रेकाउट लेवल का काम करें ठीक है अब धियान से सुनिये ये तो मैंने आपके साथ एक रेंज डिसकस करी है जो क्लोजिंग बेसिस पे बैंक निफ्टी प्ले कर रहा है आप यहां पर देखेंगे जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, बहुत रेर होता है कि बैंक निफ्टी 6 डे, 6 डे में ऐसे उपर नीचे हो जाए ठीक है ऐसे उपर नीचे हो जाए बट इसने जब इसको तोड़ा इस रेंज समझाने की कोशिश करता हूँ, यह देखें, यह भी 400 से 500 पॉइंट की रेंज है, इसके अंदर यह इसने 6 डे ट्रेडिंग की, अब कोई ट्रेडर क्या सोचके बैठेगा कि जब यह ब्रेक होगी मैं इसको प्ले करूँ, पर यह ब्रेक कैसे होई, एक गैब बना, और जब प्ले करने का मौका, बैंक निफ्टी नहीं दे रहा है, और यहा तो इसको बहुत दिन होगी, एक, दो, तीन, चार, पांट, छेन, साथ, आठ, नो, तस, तो मेरा मानना है कि अगले वीक, या मैक्सिमम आप बारा में तक, या मैक्सिमम बारा में तक, या तो बैंक निफ्ट में 34,200 के आसपास का लेवल देखोगे, या फिर आप बैंक निफ्टी में 37,500 तो 37,800 इसके बीच का लेवल देखोगे, ठीक है, बारा में से पहले-पहले, या तो स्क्रीन पर 34,200 देखेगा, या स्क्रीन पर 37,500 से 800 अब आता है कि भाया, अगर ऐसा होना है, अगर ऐसा होन है, तो इन मोब्स को कैप्चर कैसे किया देखे, आज ये इसको देखते हैं, अब कल मंडे है, देखो दोसको कल मुझे पता नहीं कहां को लेगा, सिंपल सी बात है, 35,500 अगर कल के दिन ही पूप जाता है, और इस लेवल के नीचे, 15 से 20 मिनट तक ट्रेड हो जाता है, 15 से 20 म आर्गेट आपके रहने वाले हैं, 35,000 पहला, 34,800 दूसरा और इसके नीचे जाएगा, तो 34,400 से लेके 34,200 तक के लेवल आपको देखने को मिनने चाहिए, इस प्रकार से आप अपनी एक एक लॉट की बुकिंग करते हैं, अगर ये लेवल स्क्रीन पे आते हैं, और gap डाउन में इसके नीचे bank nifty trade करता है, तो बहुत chances है, आपको ये जो zone, ये जो consolidation है, ये break होता होँ मिलेगा, ठीक है, ये consolidation जो है, break होता होँ मिलेगा, SL आपको लगा लेना 35,600 और ये तीन target के लिए आपको play कर, ये मैंने आपके साथ कल, कल जो एक, क्या कहते हैं, चीज हो सकती है, आपके साथ share की, आपको trade कैसे बने, trade जब भी लें bank nifty में, दोस्तों, आप ये चीज गांट बांग लिजे, कोई बोलता है न, bank nifty में 20,000, 25,000, 40,000 का loss लेके बैठा हुआ है, position में इतना, आप जब भी bank nifty में trade लेना, कभी भी bank nifty में, 500 points से उपर का SL नहीं लेना, ठीक है, 500 points से उपर का SL नहीं चाहिए, आपने buy किया हो, आपको trading का, आपको technical का घंटा नहीं पता, आप कहीं से भी position लें, जहां से भी आपने position लें, spot में आपके against, अगर bank nifty 500 points गुम गया, आपका SL हीट हो गया, आप ये लिख लीजिए, किताबों में, अपने घर की दिवार पे च ट्रेड लिया, फिर 35,450 के आसपास से ट्रेड लिया, तो भाया 35,600 अगर स्क्रीन पर आ जाता है, तो आपका SL हीट है, निकल जाए है फिर वहां से जो भी loss लिया, अपने 3,000, 4,000, 5,000, इसे बड़े-बड़े loss क्यों लेते हैं, मेरी समझ में नहीं आता, ये basic rule है, basic चीज ह ठीक है, चलिए वीडियो पर आते हैं दुबार, एंसे पर आते हैं, अब नहीं, अगर ये कल के दिन 35,800 इसके नीचे नहीं जाते हैं, ठीक है, फिर वही चिल्दी जोरी करता है, ये ऐसी गुनता रहता है, कोई move नहीं है, कोई move नहीं है, candle आके ऐसी बंद हो जाते हैं, तो 36,700, 36,700 ना break करें, ये मैं intraday trading की बात करूँ, ठीक है, intraday trading की बात करूँ, intraday trade होते हैं, अगर ये level तूप जाता है, तो मैंने आपको बता दिया, कैसे play करना है, intraday के अंदर ही, मान लिजे, 9,15 से लेके, 2 बजे तक, 1,5 बजे तक, अगर ये level तूप जाता है, 34,700, इस 36,580, 36,580 का SL लगाना है, और इस level के उपर buy कर लेना है, target है आपके 37,100, ठीक है, 37,500 और 37,800, अगर आप इस level के उपर sustain होने पर buy करते हैं, ये आपका SL है, ठीक है, इस परकार से आप अपनी trading को design कर सकते हैं, आगे आने वाले दिन में, हाँ, एक risk आप ले सकते हैं, जो मैंने closing basis पर बताया, ठीक है, closing basis पर भी, अगर आपको 36,000 के नीचे closing मिलती है, तो आप sell side का trade ले सकते हैं, और अगर आपको closing 36,450 के उपर मिलती है, या बहुत ही एक sure figure लेना चाहते हैं, तो 500 ले लिए, 36,500 के उपर कोई closing मिलती है, तो आप buy side का trade ले सकते हैं, और यहां से minimum target आप रखें कि आपको 1000 point मिलेंगे, 1000 से 1500, closing basis पर trade, ये दो लेवल दिमाग में रखें, और intra day में 36,700 सस्टेन होता है, तो आप buy side का trade लेजे, अब 12 बज़े माल लेजे, तो आप और ये 36,500 के उपर चल रहा है, तो अब 3 घंटे closing का थोड़ करेंगे, ये तो भाग जाएगा, 37,100 तक आपका trade शुट जाएगा, ठीक है, इंट्रा day में ये लेवल कटता है, 36,700 तो आप buy side का trade इनिशेट करिए, इंट्रा day में नीचे की तरफ 35,500 का level कटता है, तो आप sell side का trade लेजे, closing basis पे 36,000 और 36,500 का ध्यान रखें, तब आप buy side का 1000 से 1500 के पीच में capture कर सकते हैं, और minimum 800 तो आपको मिलेंगे ही मिलेंगे, ठीक है, तो तयार हैगा, bank nifty अच्छा move देने के लिए, तयार है, कितनी छोटी range में, 400 से 500 point की range में, मैंने कभी bank nifty की 10 दिन की closing नहीं देखें, ठीक है, और मुझे लगता है, next week में ये जो Friday तक जो है, अगले 5 दिन में ये मेरा analysis result दे देगा, जो मैंने आपने साथ share थे, तो इस video को repeat करके देखेगा, कैसे position बनानी है, कहां से position बनानी है, आप trade लीजी, ठीक है, चलिए, thank you very much.